नमस्कार, सीबीआई के अंदर जो घमासान हो रहा है इसको थोड़ा समझेंगे आज सिंपल समाचार में। मेरे साथ हैं क्राइम मास्टर नीता शर्मा। आ, नीता, ये शो मैं आपको बता देता हूँ, आप तो देखती नहीं है टाइम निकाल कर, लेकिन ये शो इन लोगों के लिए है जो हर रोज न्यूज़ फॉलो नहीं करते, मेरे जैसे लोगों के लिए, और जो न्यूज़ फॉलो करने के बाद भूल भी जाते हैं, तो इनके लिए है। सबसे पहले मैं दर्शकों के लिए आपसे पूछना चाहता हूँ, सीबीआई कवर करते हुए आपके कितने साल हो गए?
जब से ऑलमोस्ट फिफ्टीन इयर्स।
15 इयर्स, फिर 15 साल से नीता सीबीआई कवर कर रही है। इसमें इसका मतलब आज जो सीनियर सारे हैं लोग, इनको आपने जूनियर या मिडिल रैंक के तौर पे देखा होगा, आपने जाके इनसे बातचीत की होगी, हाँ, उन्होंने आपको चाय पिलाया होगा, आपने कुछ न्यूज़ निकाला होगा उनसे।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे दर्शकों के लिए बताइए, सबसे पहले मैं बता देते हूँ कि सीबीआई के जो नंबर वन है और नंबर टू, इनके बीच में लड़ाई चल रही थी और उस लड़ाई में सरकार ने हस्तक्षेप किया, मतलब ओ दिखावे के तौर पे हस्तक्षेप किया, हो सकता है पहले भी हस्तक्षेप चल रही थी। और सबसे पहले जो नंबर टू थे राकेश अस्थाना, उनको आ, निकाला गया, सस्पेंड किया गया, और अब फोर्स्ड लीव पर, मतलब सीबीआई डायरेक्टर के तौर पे कल रात को हटा दिया गया आलोक वर्मा को और फोर्स्ड लीव पर भेज दिया गया है। ये है बैकग्राउंड।
हाँ, ये अ, सबसे पहले तो मिस्टर राकेश अस्थाना को सस्पेंड नहीं किया गया।
क्यों?
अभी दोनों फंक्शनरीज हैं सीबीआई के, दोनों लीव पे गए हैं क्योंकि दोनों के खिलाफ भ्रष्टाचार के संगीन आरोप थे, बहुत सीरियस चार्जेस थे।
हाँ।
मिस्टर आलोक वर्मा का कहना है कि कल सीबीआई ने पहली बार कोर्ट में, जब से मैं कवर कर रही हूँ कोर्ट, मैंने कभी ऐसा नहीं सुना, कोर्ट में सीबीआई ने कहा है कि सीबीआई मुख्यालय में in the garb of investigation extortion racket चलता था।
हम्म। अच्छा, ये आलोक वर्मा ने कहा है।
तो ये एक अपने आप में हाँ, आलोक वर्मा ने रिटर्न में जो सीबीआई ने अपना चिट्ठी दिया, जो दिया था इसका रिमांड एप्लीकेशन मांगते हुए मिस्टर कुमार का, उसमें ये उन्होंने बोला है। तो ये बहुत अपने आप में बड़ी बात है कि सीबीआई एग्री कर रही है कि उनके खुद के मुख्यालय में एक्सटॉर्शन रैकेट चलता था। तो उन्होंने बोला है कि जो दो करोड़ तीन करोड़ रुपए एक्चुअली जो है अस्थाना और उनके जो क्रोनीज हैं उन तक पहुंचा है। सतीश सना बाबू, मोइन कुरैशी, पचास लाख का केस है,
ये सिर्फ एक केस है, हाँ, मोइन ओरिजिनल मोइन कुरैशी केस है जिसमें <coughs> बहुत सारे बड़े बड़े पॉलिटिशियंस पे भी बातें की जाती है।
कांग्रेस के एक सीनियर पॉलिटिशियन हैं, उनका नाम सामने आ रहा है। उस वाले केस में सीबीआई मीट रिपोर्टर हैं, हवाला के भी उनके ऊपर आरोप हैं, हम्म हम्म फिक्स करवा रहे हैं।
मोइन कुरैशी एक मीट एक्सपोर्टर हैं और हवाला के थ्रू वो उन उन पर भी ये आरोप था कि वो केस वगैरह फिक्स करवाते थे।
तो ये सतीश सना बाबू एक हैदराबाद बेस्ड बिजनेसमैन हैं।
हम्म हाँ,
तो ये जो है बिचौलिए का काम कर रहे थे मोइन कुरैशी के लिए, तो अपने आप को ये, वो ये बिल्कुल हाँ, तो सीबीआई ये इन्वेस्टिगेट कर रही थी, तो अपने आप को बचाने के लिए उन्होंने अप्रोच किया लोगों को और ये वो दुबई भी जाते थे, तो दुबई में वहां पे वो एक मनोज प्रसाद के शख्स से मिले उसने उनको बताया कि अरे मैं तो आपको स्पेशल डायरेक्टर से मिलवा दूँगा, मैं बात करूँगा, वो आपको मतलब इस तरह से हैरेस नहीं करेंगे।
ये आरोप है उन पर, मतलब अभी तक कोर्ट में साबित नहीं हुआ। हाँ हम्म हम्म हम्म। हाँ।
तो उनके थ्रू ये जो डील है वो स्ट्राइक स्ट्रक डाउन हुई और उनका ये कहना है कि तीन करोड़ रुपया जो है उन्हें दिया है मनोज प्रसाद मनोज प्रसाद के थ्रू।
हम्म। उन्होंने दिया है मनोज प्रसाद को कि ये दिया जाएगा। और मैं पढ़ रहा था कहीं पे कि उन्होंने कहा कि खैर सबसे पहली बात है कि जो ये सना है वो मानते नहीं है उनका कोई लिंक है। वो कह रहे कि मुझे हरास किया जा रहा था, बार बार मुझे नोटिस भेजा जा रहा था और देवेंद्र कुमार मुझ, मुझे नोटिस भेजते थे,
हम्म हम्म। वो डीवाईएसपी हैं इस केस के, मोइन कुरैशी के।
डेप्यूटी एसपी है मोइन कुरैशी केस में, और वो मुझे नोटिस भेजते थे और मैं जाता रहा, लेकिन इस तरीके से हरास हो रहा था। एक बार मैं दुबई में मिला मनोज प्रसाद से और उनसे कहा कि कुछ हो सकता है नहीं, तो मनोज प्रसाद ने कहा कि मेरे पास कांटेक्ट है और व्हाट्सएप फोन लगाया उन्होंने दुबई से किसी सीबीआई के आदमी के साथ, लगाया कि नहीं यार ये हमें पता नहीं, लेकिन उन्होंने कम से कम ये दिखाया कि किसी सीबीआई के आदमी से बात कर रहे हैं और उन्होंने कहा कि पांच करोड़ रुपए दोगे तो सारा मामला ठंडा हो जाएगा, तुम्हें कोई नहीं छेड़ेगा सीबीआई में।
हम्म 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 और बात किया। हाँ।
तीन करोड़ रुपए उन्होंने हैंडओवर किया, दस महीने में हैंडओवर किया।
Over the period of ten months, दस महीनों के अंदर किया। हाँ
और उन, उनका ये क्लेम है कि जब उन्होंने पूछा ये सीबीआई में है कौन, उन्होंने जो कंप्लेंट दिया है <coughs> ये सतीश बाबू सना ने, उन्होंने कहा कि एक फोटो दिखाया उनको मनोज प्रसाद ने। मनोज प्रसाद की कोई बयान अभी तक आई है हमारे?
हाँ हाँ, उनको वो भी गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन अभी उन हम्म हम्म हम्म
हम्म। हाँ, अभी तक उनका कोई वो नहीं आया। उन्होंने कहा कि ये जो मनोज प्रसाद है उन्होंने एक फोटो दिखाई और ये फोटो जब मैंने गूगल में सर्च किया तो मुझे कंफर्म हुआ कि ये राकेश अस्थाना ही है, जो कि सीबीआई के नंबर टू है और 2016 में वो नंबर वन बन चुके थे थोड़ी देर के लिए, interim पीरियड के लिए।
अस्थाना है। हम्म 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 for three months, for three months, हाँ हाँ हाँ।
इसमें एक चीज याद रखिए कि सतीश बाबू सना के सिवाय इसके बारे में और कोई एविडेंस नहीं या सामने नहीं आया है। ये एक फॉर्मल कंप्लेंट सतीश बाबू सना का है और उनका कहना है कि इसके बावजूद, पैसे देने के बावजूद बार बार उनको समन किया जा रहा था।
नहीं, क्योंकि पूरी पेमेंट नहीं गई थी, सिर्फ पार्शियल पेमेंट गई थी, तो उनको बोला जा रहा था कि और पेमेंट जो है वो दीजिए, बाकी थे तो कुछ जो पेमेंट है वो प्रेस क्लब ऑफ इंडिया की पार्किंग में भी दी।
हाँ, मतलब दो करोड़ बाकी थे, पच्चीस लाख रुपए उन्होंने किसी आ, नहीं दो करोड़ रुपए उन्हें प्रेस,
हाँ हाँ, दो one point nine five crore जो है प्रेस क्लब की पार्किंग में दिए उन्होंने, तो वहां पे भी वो पैसा दिया गया।
हाँ, आप तो प्रेस क्लब जाना ही पड़ेगा, मतलब मैं कभी गया नहीं लेकिन <laughs>
हाँ, तो वहां पे भी दिया गया। लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि मनोज प्रसाद ने इतना सारा एलिगेशन लगाया, वो खुद कभी अस्थाना से मिले नहीं, उन्होंने सिर्फ व्हाट्सएप फोटो के देखकर तीन करोड़ रुपया जो है वो पे कर दिया।
हम्म, हाँ, एक जगह मैं देख रहा था कंप्लेंट में उन्होंने कहा कि जो मनोज प्रसाद है उन्होंने उनको कहा कि आओ मैं मिला देता हूं या बात, उन्होंने कहा कि नहीं मैंने कहा मैं नहीं मिलूंगा।
हम्म
ये थोड़ा सा अजीब लगता है।
हम्म हम्म अजीब लगता है क्योंकि इसी ये मनोज प्रसाद जो हैं, ये अस्थाना साहब का कहना है कि वो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की कस्टडी में दस दिन रहे, तो दस दिन रहे वहां पे उनसे बयानबाजी जो है बार बार उनकी इम्प्रोवाइज की गई और उसके बाद उन्होंने आगे सीबीआई के सामने अपना एक के तहत जो है वो बयान दिया, यानी कोर्ट के आगे बयान दिया, जिससे वो मुकर नहीं सकते हैं।
हम्म, अच्छा। अच्छा, हम्म।
अगर मुकरेंगे तो उनके ऊपर भी केस चल सकता है।
हम्म हम्म।
तो उनका ये कहना है कि 10 दिन में सी जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है उन्होंने उसे ट्यूटर किया, तो ये भी ये राकेश अस्थाना का, राकेश अस्थाना,
ये कौन कह रहे हैं? ये ये राकेश अस्थाना कह रहे हैं कि ये जो सना है उनको सजाकर बनाकर बताया गया है उनके खिलाफ।
हाँ, उनका ये कहना है कि
लेकिन असली लड़ाई कुछ और है ना नीता। असली लड़ाई तो सिर्फ़ ये ये तो एक तरीके से जिसको अंग्रेज़ी में टर्फ वॉर कहते हैं, कंट्रोल का की लड़ाई है।
बिल्कुल, हाँ, हम्म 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 हम्म
और इसके बारे में बात करेंगे, छोटी सी ब्रेक लेंगे, उसके बाद आकर नीता हमको समझाएँगे ये टर्फ वॉर कहाँ तक जाता है और क्यों सरकार पर भी इसका आँच आ रहा है। छोटे से ब्रेक के बाद। पंद्रह साल से सीबीआई कवर कर रही है नीता शर्मा और यहाँ स्टूडियो में है अभी। नीता, हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे किस तरीके से ये सिर्फ़ एक एक केस की बात नहीं है, ये सीबीआई में टर्फ वॉर है और वो सीधा टर्फ वॉर लोग कहते हैं पीएमओ तक पहुँचती है।
टफ हुआ।
जरा समझाइए क्या है ये।
आ, ये सत्ता के गलियारों में इस बात की चर्चा है, ब्यूरोक्रेसी में इस बात की चर्चा है कि ये जो टर्फ वॉर है ये दोनों के बीच में, डायरेक्टर और स्पेशल डायरेक्टर के बीच में नहीं है, right to the top level पर है।
अच्छा।
एक अफसर जो है राकेश अस्थाना, उसने ब्लू आइड बॉय बताया जाता है प्रधानमंत्री के।
हम्म।
दूसरे एक और अफसर हैं ए के शर्मा, वो भी गुजरात काडर के हैं, मिस्टर अस्थाना भी गुजरात काडर के हैं, वो ब्लू आइड बॉय बताए जाते हैं मिस्टर
हम्म। रा, राकेश अस्थाना जो मुझे जितना दूर याद है गोधरा के एसआईटी में के हेड किया था उन्होंने, गोधरा ट्रेन में जो मारा गया था लोगों को।
थे, हाँ हाँ तो हाँ हाँ हाँ, तो ये ए के शर्मा जो हैं, इनकी जो टर्फ वॉर है गुजरात से चल रही है।
हाँ।
ए के शर्मा को बैक करते हैं बीजेपी प्रेसिडेंट, तो दैट इज वाई बहुत इंपॉर्टेंट दोनों
हम्म। हम्म। तो ये जो मतलब जो बातें चलती है, रूमर्स, इसका कोई एविडेंस नहीं है।
rumours, buzzing, buzz, buzz in Raisina Hills,
हाँ। लेकिन ये आ, मैंने काफ़ी जगहों पर पढ़ा है कि सीबीआई और बहुत सारे ऐसे जो इंस्टीट्यूट वहाँ पे गुजरात काडर के लोगों को लाया गया या गुजरात काडर के लोगों को ऊपर किया।
absolutely, हाँ हाँ,
राकेश अस्थाना को खुद जब इंटरिम सीबीआई चीफ बनाया गया था 2016 में, तब बहुत सारे सवाल उठे थे और ऑपोजिशन ने भी सवाल उठाया था उन पर कि इनको क्यों लाया जा रहा है जब इतने सारे सीनियर लोग हैं।
हम्म
तो आलोक वर्मा क्यों चूज है और आलोक वर्मा क्यों और इनमें लड़ाई क्यों हो गई?
हम्म हम्म आलोक वर्मा इसलिए चूज हुए थे क्योंकि जो इम्पैनलमेंट होता है उसमें राकेश अस्थाना को लेकर थोड़ी सी कंट्रोवर्सी हो गई थी, इस करके सरकार ने एक और चेहरा लेकर आए, वो आलोक वर्मा का था।
हम्म। हम्म।
इनिशियली आलोक वर्मा को भी बैकिंग थी, लेकिन अब देखा जा रहा है, जो मैंने एक सीनियर मंत्री से बात की ऑनन, उनका ये कहना था कि जो एजेंसीज हैं वो रोग हैंड्स में चली गई हैं, रोग एलिमेंट्स आ गए हैं, इंडिकेटिंग कि बोथ सीबीआई और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है वो रोग हैंड्स में चली गई हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
और जो जिस तरह से डिसीजन मेकिंग हो रही है, यहाँ पे मैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को भी लाना चाहूंगी। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट अभी हमने देखा हाल फिलहाल में काफी उसमें
खुद राकेश अस्थाना ने भी शायद कुछ आरोप लगाए हैं। हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल, जो उनकी जो कैबसेक को जो गई थी मीटिंग में, कैबिनेट सेक्रेटरी को जो चिट्ठियां गई थी उसमें उन्होंने आरोप लगाया है किस तरह से ईडी भी उन्हें हैरेस कर रही है।
कैबिनेट सेक्रेटरी हाँ। नहीं तो ये ये रायसीना हिल के जर्नलिस्ट नहीं देख रहे, आम आदमी देख रहे हैं, कैब कैब सेक कुछ नहीं होता, कैबिनेट सेक्रेटरी। हाँ
हाँ, कैबिनेट सेक्रेटरी के यहाँ पे उन्होंने ये आरोप लगाए थे, हमारे क्या कहते हैं वो आरोप उन्होंने भी लगाए थे।
हम जैसे आम लोग देख रहे हैं, आप जैसे बड़े लोग नहीं। हाँ हाँ
इसके अलावा मतलब तू तू मैं मैं बहुत हद तक पहुंच गई थी, सरकार को दोनों को छुट्टी पे भेजने के अलावा कोई चारा नहीं था सरकार के पास।
हाँ तो एक बात ये भी चल रही थी कि जो राकेश अस्थाना है वो डायरेक्टली बहुत कुछ चीजें खुद कर रहे थे, आलोक वर्मा को नहीं बता के। इसमें सीवीसी का क्या रोल है, क्योंकि सीवीसी ने भी शायद राकेश अस्थाना का साइड लिया है।
राकेश अस्थाना ने 10 कंप्लेंट्स जो हैं वो सीवीसी को दी थी 24 अगस्त को।
हम्म हम्म
अब उनमें से इतना समय हो गया लेकिन उस पर कार्रवाई नहीं हो रही थी, अब वो कार्रवाई होती दिखाई पड़ रही है।
हम्म हम्म
उनका ये कहना था कि जो सतीश सना बाबू का है वो फर्स्ट केस उन्होंने मेंशन किया था।
हम्म
इसके अलावा 9 और केस हैं जिनमें ए के शर्मा के ऊपर उन्होंने आरोप लगाए थे कि शेल कंपनीज हैं, उनके परिवार वाले उसमें मेंबर्स हैं।
हम्म
ए के शर्मा ने आरोप लगाया था कि राकेश अस्थाना की जो बेटी की शादी हुई थी उसमें खर्चा बहुत हुआ था, उसमें वेन्यूज,
और कुछ एक भी कहीं पे ये भी आ रहा है कि संदेसरा जो जो भाग गए हैं, स्टर्लिंग बायोटेक वाले, उन्होंने कुछ
सांदेसरा ब्रदर्स हाँ हाँ भाग गए हैं, उन्होंने हाँ उन्होंने हेल्प की थी और बहुत आ, मतलब फाइनेंशियली उनको हेल्प की थी और जो शादी में बहुत अरेंजमेंट्स करवाए थे, वेन्यूज फिक्स किए गए थे, इन्होंने कौन सी बीएमडब्ल्यू गाड़ियां ली थी।
हम्म हम्म।